हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है और उसमें आप ब्लूटूथ ऑन कर रहे हो या कोई भी आपका ब्लूटूथ डिवाइस है वो ऑन है पर वो शो नहीं हो रहा, या तो आपके फ़ोन का ब्लूटूथ किसी और फ़ोन में शो नहीं हो रहा, या आपके जो ब्लूटूथ डिवाइस है जैसे कि ईयरफोन, नेक बैंड, स्पीकर, वो आपके फ़ोन में शो नहीं हो रहे। इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें, आइए जानते हैं। अपने फ़ोन को सिंपल एक बार बंद करिए और दोबारा से चालू करिए और सेम चीज़ आप अपने ब्लूटूथ डिवाइस में भी करिए। आपका जो ब्लूटूथ है वो शो होने लग जाए, आपकी दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। अगर आपका ब्लूटूथ डिवाइस फिर भी शो ना होए तो आपको दूसरा तरीका ट्राई करना है। सेटिंग्स में जाना है, सबसे ऊपर आपको मिलता है कनेक्शन, कनेक्शन पे जाइए, ब्लूटूथ वाले ऑप्शन पे जाइए और आपको यहाँ पे जो भी पेयर डिवाइस होंगे उसे अनपेयर करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ब्लूटूथ आपका ऑन होना चाहिए। एडवांस ऑप्शन पे जाइए, आपको मिलेगा ब्लॉक पेयरिंग रिक्वेस्ट। इस पे आके सिंपल अगर आपके कोई यहाँ पे ब्लूटूथ ऐड हो रखे हैं उसे डिलीट कर दीजिए, आपका ब्लूटूथ डिवाइस शो हो जाएगा। ये दोनों ऑप्शन चालू होने चाहिए। बैक करिए, फिर से बैक करिए, फिर आपको जाना है नीचे सेटिंग्स में, अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाइए और यहाँ पे आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट। जनरल मैनेजमेंट में जाके आपको यहाँ मिलेगा रीसेट। यहाँ पे कोई फाइल डिलीट नहीं होएगी, इस पर क्लिक करें, रीसेट नेटवर्क सेटिंग करिए और रीसेट कर दीजिए। इसके बाद आपका फ़ोन पैटर्न लॉक पूछेगा या पासवर्ड पूछेगा, वो एंटर कर दीजिएगा और नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगी, ब्लूटूथ वगैरह चलने लग जाएगा और वो शो हो जाएगा। एक और तरीका है, बैक करिए, आपको यहाँ बैक करना है, सबसे लास्ट में आना है, आपको मिलेगा अबाउट फ़ोन। इस पर आइए, यहाँ पे एडिट ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे आपको जो भी नाम डला हुआ है उसे हटा के यहाँ पे TODAY कर दीजिए, टुडे कर दीजिए। आप कोई और नाम भी रख सकते हो। डन ऑप्शन पे टच कर दीजिए और यहाँ पे इसे कट कर दीजिए। और अब ट्राई करें कि आपके जो दिक्कत है वो सॉल्व हुई कि नहीं, आपके फ़ोन में जो ब्लूटूथ डिवाइसेस हैं वो शो हुए कि नहीं, या आपका जो फ़ोन है वो किसी और फ़ोन में शो हुआ कि नहीं। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपकी दिक्कत सॉल्व हो गई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।